नमस्कार दोस्तो, पीपल के पत्ते उबालकर पीने के अद्वुत फायदे दोस्तो पीपल का पेड़ आपको अपने आजपास जरूर मिल जाएगा, इस पेड़ का दार्मिक, आजिरुवेदिक और विज्ञानिक तीनों परकार से महतव है ओश्दियों में पीपल के फल, पत्ते और छाल का प्रियोग किया जाता है ऐसा इसलिए है क्योंकि इनमें विविन ओश्दिय गुण पाये जाते हैं या तक की तवच्चा की कई समस्याओं को दूर करने के लिए इनका पेष्ट बना कर भी लगाया जाता है बहुत से लोग पीपल के पत्ते का सीधे तोर पर सेवन करते हैं वहीं कुछ रोग इसके रस या अरक का सेवन करते हैं लेकिन क्या आपने कभी पीपल के पत्तों को उबाल कर इसके पानी का सेवन किया है तो चलिए जानते हैं people के पत्तों के फायदों के बारे में दोस्तो people के पत्तों में protein, fiber, calcium, iron, magneez, popor, anti-diabetic, anti-implementary, anti-oxidants, anti-bacterial, anti-amnesic, गुणों से बरपूर होता है इसलिए उबलने के बाद यह एक healthy drink बन जाता है पीपल का पत्ता उबालकर पीने से सुगर लेवल कंट्रोल में रहता है साथी दिल का हाल भी बेतर बना रहता है वहीं हाई भीपी और बैट कलेस्ट्रोल कंट्रोल करने में भी पीपल का पत्ता उबालकर पीने से बहुत पाइदा पहुंचता है नमबर एक पाचन क्रिया पीपल का पता पाचन क्रिया को भी मजबूत करने में साहिक होता है या शरीर को डिटाक्स करने में साहिक होता है इसके पीने से शरीर से विशले पदार्त बाहर निकल आते हैं नमबर दो अर्द्य रोग इसके तीन ताजा पत्तों के आगे पीछे के कोनों को तोड़कर हर रोज सुबक खाली पेट चबाने से फून साफ होता है ये शरीर की दमनियों में जम्य हुए केलेस्ट्रोल को दूर कर ऑक्सीजन का संचार करते हैं नमबर तीन खुजली पीपल की कुछ पतियों को गिसकर दिन में तीन से चैर बार खुजली या कीड़े के काटने वाली जंगय पर लगाने से आराम मिलता है नमबर च्यार बुखार इसके तीन ताजा पत्ते एक गिलास पानी में उबालें पानी जबादा रह जाये तो गुनगुना होने पर पी लें इस बुखार में ऐसा दिन में दो से तीन बार करने से लाब होता है नमबर पाँच मेमोरी पावर पीपल का पता मेमोरी पावर को भी भूष्ट करता है और तो और पेपड़ों को भी सेतमन्द रखने का काम बखुबी करता है पिड़नी के लिए भी पीपल का जूस अच्छा शाबित होता है ध्यान रहें ये बाते पीपल को उपियोग में लेने से एक गंटा पहले और बाद में कुछ ना खाएं इसकी तासिर गरम होती है इसलिए इसके परियोग के बाद जंक फूड तली बोनी वे मसाले वाली चीज़े ना खाएं साफ़ दूले हुए पीपल के बड़े पतों से बनी पतल पर रखे बोजन को खाने से शरीर को आक्सीजन और एंटी ओक्सीडेंट मिलते हैं पीपल के पत्ते उबाल कर पानी कैसे बनाएं एक पतीले में 250 एंबल पानी लें और इसमें 2-3 पीपल के पत्ते डाल कर तब तक उबालें जब तक की पानी आदा नहीं हो जाएं इसे किसी बर्तन में छान लें और थोड़ा ठंडा होने दें इसमें सैद मिलाकर सेवन करें सुबह खाली पेट सेवन करने से सबसे अधिक लाब मिलता है यह भी ध्यान रखें पीपल के पत्तों का पानी सेवन करने से पहले हमेशा डोक्टर से सला जरूर लेनी चाहिए खासकर गर्गोती या सतन पान कराने वाली मिलाओं को जरूर सला लेनी चाहिए तो दोस्तों यह थे पीपल के पत्तों से होने वाले फायदे दोस्तों वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को लाइक करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और वीडियो का अपने दोस्तों के साथ भी जरूर सेर करें मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार दन्यवाद सबस्तर हो और मस्तर हो